नमस्कार, शक्ति पे डिजिटल में आपका स्वागत है मैं हूँ जुही सिंग इस साल सरस्वती पूजा सुल्ला फर्वरी 2021 दिन मंगलवार को है इस दिन विद्या की देवी मा सरस्वती की पूजा अर्चना की जाती है मानता है कि इस दिन मा सरस्वती की पूजा करने से विद्या और बुद्धी का अशुरौाद मिलता है इस दिन किसी बेकारी की शुरौाद करना शुब माना जाता है सुल्ला फर्वरी को सुबा 3 बचकर 36 मिनट पर पंचमी तिथी लगेगी जो की अगले दिन यानि 17 फर्वरी को सुबा 5 बचकर 46 मिनट पर समाप्त होगी ऐसे में पंचमी तिथी सुल्ला फर्वरी को पूरे दिन रहेंगी आखिर क्या होता है बसंत पंचमी का महत्व सरस्वती पूजा यानि बसंत पंचमी के दिन नए कारी की शुरुवात की जाती है जो तिसाचारियों के अनुसार बसंत पंचमी का दिन अभूज मुहरत होता है इस दिन किसी वेकारे की शुरुवात करने से शुप परिणाम प्राप्थ होते हैं क्या है बसंत पंच में पूजा विधी मा सरस्वती की प्रतिमा या मूर्ती को पीले रंग के वस्र अर्पित करें रोली, चंदन, हल्दी, केसर, पीले या सफेद रंग के पुष्प, पीली मिठाई और अक्षत जरूर अर्पित करें पूजा के स्थान पर वादियंद्र और किताबों को अर्पित करें मा सरस्वती की वन्ना का जरूर पाठ करें बसंत पंचमी के दिन ही मा सरस्वती प्रकट हुई थी पौरानिक कथाओ के अनुसार, स्रिस्टी के रचनाकार भगवान ब्रह्मा ने जब संसार को बनाया तो पेड़ पौधी और जीव जन्तुओं को सब कुछ दिख रहा था लेकिन उन्हें किसी चीज की कमी महसूस हो रही थी इसी कमी को पूरा करने के लिए उन्होंने अपने कमंडल से जल निकाल कर छिड़का तो सुन्दर स्री के रूप में एक देवी प्रकट हुई उनके एक हाथ में वीना और दूसरे हाथ में पुस्तक थी तीसरे में माला और चौथा हाथ वर मुद्रा में था यही देवी थी मासरस्वती मासरस्वती ने जब वीना बजाया तो संसार की हर चीज में स्वर आ गया इसी से उनका नाम पढ़ा देवी सरस्वती यही दिन था बसंत पंचमी का तब से देव लोग और मृत्यों लोग में मासरस्वती की पूजा होने लगी शक्ति पी डिजिटल में आज के लिए इतना ही जुड़े रहिए आप शक्ति पी डिजिटल के साथ धन्यवाद